हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel English Express Arjun sir पे। और मैं बता दूं कि आज बिहार बोर्ड वाले बच्चों के लिए क्लास ट्वेल्थ का इंग्लिश Rainbow part टू का प्रोज सेक्शन का chapter number two Bharat is my home पढ़ाने जा रहा हूँ, बताने जा रहा हूँ। एक एक सेंटेंस का, एक एक वर्ड का मीनिंग बताऊंगा और कैसे पढ़ना है इसको, समझना कैसे है, ये सारी बातों को मैं बताऊंगा। तो बस एक रिक्वेस्ट है आपसे कि प्लीज़ वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, बीच में छोड़ के मत भागिएगा, अन्यथा यदि बीच में छोड़ देते हैं वीडियो को तो फिर आप जिस चीज़ को सीखना चाह रहे थे शायद आप नहीं सीख पाएंगे। तो मैं कह दूं कि प्लीज़ अंत तक देखिएगा वीडियो को, बहुत कुछ सीखेंगे, मेरा ये अनुरोध है आपसे। मैं बता दूं दोस्तों कि यहाँ पे देख रहे हैं कि ये Bharat is my home ये प्रोज सेक्शन का second chapter है, रिटन बाय Zakir Hussain. ये Zakir Hussain साहब के द्वारा लिखा गया है। अब ये क्या है, कैसे है, आगे बात करेंगे, आगे चर्चा करेंगे, फिर पता चलेगा। जैसे यहाँ पे कुछ बातें बताई गई हैं, ये Zakir Hussain साहब के बारे में है ये सारी बातें। तो पहले इनके विषय में चर्चा करते हैं। देखिए क्या कहा जाता है, कहते हैं Dr Zakir Hussain 1897, 1897 यानी Dr Zakir Hussain साहब का जन्म अठारह सौ संतानवे ईस्वी में हुआ। एंड 1969 और इनकी जो देहांत है वो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हो गया। फिर आगे कॉमा है, यानी Dr Zakir Hussain 1897 1969 का मतलब है कि Dr Zakir Hussain साहब का जन्म अठारह सौ संतानवे ईस्वी में हुआ और इनकी निधन, इनकी देहांत उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हो गई। फिर मैं बता दूं कि आगे कॉमा है, बॉर्न इन हैदराबाद, और इनका जन्म कहाँ हुआ? हैदराबाद में इनका जन्म हुआ था। Was one of our greatest freedom fighters, ये जो थे हमारे स्वतंत्रता, अनेक स्वतंत्रता सेनानियों में से जो भी देश के आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ते थे उनमें से एक ये महान थे। As well as an eminent educationist, उसी तरह जिस तरह एक शिक्षा के क्षेत्र में ये विद्वान थे, शिक्षाविद लोग थे। मैं बता दूं, इमिनेंट एजुकेशनिस्ट, इमिनेंट एजुकेशनिस्ट का मतलब है ये शिक्षाविद थे, शिक्षा के विद्वान लोग थे। डॉक्टर हुसैन, यानी इनका पूरा नाम है doctor Zakir Hussain. Doctor Hussain became the president of India. फिर ये Bharat के राष्ट्रपति चुने जाते हैं, नियुक्त किए जाते हैं, Bharat के राष्ट्रपति बने in 1967 of India in 1967, यानी Bharat के राष्ट्रपति बने कब? उन्नीस सौ सड़सठ में। उन्नीस सौ सड़सठ में Bharat के राष्ट्रपति भी बने, नियुक्त किए गए। Earlier he had served as the governor of Bihar, और इससे पहले ही ये बिहार के राज्यपाल के रूप में अपनी सेवा दिए थे, दे चुके थे। Bharat is my home, Bharat मेरा घर है, ध्यान रखेंगे इस चैप्टर का ही नाम है Bharat is my home, यानी Bharat मेरा घर है। Bharat मेरा घर है is an extract from the speech he gave in 1967 after taking the oath as president. मैं बता दूं कि उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में जब ये राष्ट्रपति के पद का शपथ लेने के बाद, शपथ लेते समय उसके बाद जो भाषण दिए थे उसी भाषण का एक हिस्सा है ये Bharat is my home जो है Dr Zakir Hussain साहब जी के द्वारा दिए गए भाषण जो उन्नीस सौ सड़सठ में दिया गया था राष्ट्रपति पद के शपथ ग्रहण के बाद, उसी का ये हिस्सा है Bharat is my home, उसी भाषा का, भाषण का हिस्सा। इन हिज फर्स्ट स्पीच, उन, उनके पहले भाषण में as the president of India, यानी Bharat के राष्ट्रपति के रूप में उनकी प्रथम भाषण में, पहले ही भाषण में doctor Zakir Hussain, doctor Zakir Hussain pledged himself, खुद में शपथ लेते हैं, कसम खाते हैं, to the service of the totality of Indian culture, कि वो पूर्ण रूप से, पूरी हार्दिक इच्छा से Bharat की संपूर्ण संस्कृति की सेवा करने का शपथ लेते हैं और ऐसा करते हैं वे। फिर आगे देखिए, यहाँ आपको आपको दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे क्वेश्चन आंसर दिया गया है, क्वेश्चन आंसर पे बात किया गया है। Work in small groups and discuss the following. इस पे बाद में चर्चा करूंगा, पहले आप पढ़ लीजिए। आपकी चैप्टर स्टार्ट होती है यहाँ से। अभी तो यहाँ सिर्फ इनके विषय में बताई गई है, Dr Zakir Hussain साहब के विषय में बात किया गया है। अब Bharat is my home, Bharat मेरा घर है, जो एक एक्सट्रैक्ट है, एक हिस्सा है उनके भाषण के, जो राष्ट्रपति पद के शपथ ग्रहण के बाद सबसे पहला भाषण था, उस भाषण का एक हिस्सा है। इस पे, इसमें क्या-क्या बातें बताई गई है इस पे चर्चा करेंगे और आपको समझाने की भरपूर कोशिश करूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। Bharat is my home, Bharat मेरा घर है। I must confess, अब ध्यान रखेंगे, मैं कुछ कुछ शब्द का मीनिंग बताऊंगा। मस्ट का मतलब है अवश्य, कन्फेस, कन्फेस का क्या मतलब है? स्वीकार करना। I must confess यानी मुझे अवश्य स्वीकार करना चाहिए, का यहाँ सेंस है कि मैं स्वीकार करता हूँ, <clears throat> मैं स्वीकार करता हूँ डैट की I am overwhelmed, मैं गदगद हूँ। ये कहते हैं I must confess, मैं स्वीकार करता हूँ डैट की I am overwhelmed. Overwhelmed का मतलब होता है अभिभूत, गदगद हो जाना। क्यों गदगद हैं? By the trust my people have placed in me, मेरे लोगों के द्वारा, मेरे देशवासियों के द्वारा जो विश्वास मुझ पर किया गया है, जो भरोसा मुझ पर किया गया है, मुझ पर थोपा गया है, बाय इलेक्टिंग मी, मुझे चुनकर, to the highest office in the land, यानी यहाँ लैंड का मतलब है कि देश और हाईएस्ट ऑफिस का मतलब है राष्ट्रपति पद पर, यानी मुझे देश के सबसे सर्वोच्च, सबसे ऊंचा पद पर, यानी राष्ट्रपति के पद पर चुनकर जो भरोसा, जो विश्वास मुझ में जताया है, इससे मैं गदगद हो उठा हूँ, अभिभूत हो उठा हूँ। ट्रस्ट का मतलब होता है विश्वास, और प्लेस्ड का क्या मतलब होता है? तो प्लेस मीन्स होता है दिया, यानी किया, रख। आप में अगर प्लेस्ड कोई कर दिया यानी आप पर भरोसा किया, आप में रखा। इलेक्टिंग का क्या मतलब है? इलेक्टिंग मतलब, इलेक्ट मतलब चुनना, इलेक्टिंग मतलब चुनकर, the highest office in the land. और फिर आगे बता दो कि हाईएस्ट ऑफिस का मतलब है सबसे ऊंचा पद, यानी राष्ट्रपति का पद होता है अपने देश की, इन द लैंड यानी देश की। लैंड का मतलब है यहाँ देश, राज्य।
पैराग्राफ टू में चलते हैं। पैराग्राफ टू में चलिए। Doctor Radhakrishnan brought to the presidency a mental equipment. आप कहते हैं कि राष्ट्रपति doctor Radhakrishnan brought to the presidency presidency a mental equipment, a degree of erudition and wealth of experience rarely to be found anywhere. अब देखिए कि राष्ट्रपति बनने पर डॉक्टर राधाकृष्णन ने, जब ये राष्ट्रपति बने तो राधाकृष्णन ने इस पद को एक बुद्धि से भरा उपकरण प्रदान किया, बुद्धि से भरा उपकरण प्रदान किया, विद्वता का यानी विद्वानता का एक ऐसा स्तर, एक ऐसा स्तर, अनुभव की एक ऐसी संपदा दी जो अन्यत्र दुर्लभ है। ऐसी उपलब्धि डॉक्टर राधाकृष्णन, सर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के नाम से हम लोग जानते हैं इनको, इन्होंने दिया जो शायद ही कहीं मिलता हो, कहीं पाया जाता हो। Rarely to be found. Rarely to be found का क्या मतलब है? रेयरली मतलब कठिनाई से होता है। और इरुडिशन का मैं बता दूं कि इरुडिशन मीन्स होता है विद्वता। मैं फिर बता देता हूं, इरुडिशन मतलब क्या होता है? विद्वता। इक्विपमेंट, इक्विपमेंट मतलब, इक्विपमेंट का मतलब होता है यंत्र, एक ऐसा यंत्र दिया है। फिर आगे देखेंगे, during a lifetime, during a lifetime devoted to the pursuit of knowledge and truth. और फिर से जरा देखिए, कहता है ड्यूरिंग लाइफ टाइम, उन्होंने अपने जीवन काल में, उन्होंने अपने जीवन काल में devoted to the pursuit of knowledge and truth, यानी परस्यूट मतलब खोज करना। क्या किया उन्होंने? तो ज्ञान व सत्य की खोज में और डिवोटेड कर दिया, यानी समर्पित कर दिया अपने जीवन को, बिल्कुल अपने जीवन को क्या कर दिया? ज्ञान और सत्य की खोज में समर्पित करके। He has done more than probably any other man to bring out and explain India philosophical thought And the oneness of all true spiritual values. अब देखिए जरा, कहते हैं कि करके भारतीय दार्शनिक विचारों को, फिलोसफी, फिलोसफिकल थॉट यानी दार्शनिक विचारों को, यानी भारतीय दार्शनिक विचारों को वह सच्चे आध्यात्मिक मूल्यों की एकता। आध्यात्मिक का क्या मतलब है? अब यहाँ पे बता दें कि यहाँ पे देखिए the oneness of all spiritual values, spiritual values मतलब आध्यात्मिक मूल्यों, आध्यात्मिक मूल्यों की सत्य, ट्रू मतलब सत्य, आध्यात्मिक मूल्यों की एकता की, सच्चे आध्यात्मिक मूल्यों की एकता की क्या किया है उन्होंने? व्याख्या किया है। क्या किया है? व्याख्या किया है। कैसे? अब फिर देखिए, ये कहते हैं कि कोई और व्यक्ति जितना आस्था करेगा, कोई और व्यक्ति अन्य किसी व्यक्ति की अपेक्षा अधिक किया है इन्होंने, ऐसा कहा जाता है। जैसे any other man to bring out and explain, कोई दूसरा व्यक्ति जितना करता उससे कहीं ज़्यादा इन्होंने किया। फिर मैं बता दूं आपको, आगे आएंगे, he has never lost, he has never lost, ये ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने कभी भी अपना भरोसा, नेवर लॉस्ट हिज फैथ, नहीं खोया, अपने भरोसा कभी नहीं खोया। ये अपनी भरोसा कभी नहीं खोया। कहाँ? In the essential humanity of man, यानी मनुष्य के मूलभूत मानवीयता में। And he himself has never ceased, और ये खुद को कभी नहीं बंद किए, कभी नहीं रोके। क्यों? To champion the right of all men, सभी लोगों के अधिकार की लड़ाई लड़ने के, all men to live in dignity and with justice, यानी सभी लोगों के लिए सम्मान व न्याय के साथ जीने के अधिकार के लिए लड़ते रहें और ये कभी भी पीछे नहीं हटे, कभी भी डिगे नहीं अपने कार्य से। पैराग्राफ थर्ड में आएंगे।
I can only assure you, मैं आपको विश्वास दिला सकता हूं, मैं आपको सिर्फ भरोसा दिला सकता हूं, यानी मैं आपको विश्वास दिलाता हूं डैट की आई इंटर दिस ऑफिस, मैं इस कार्यालय में प्रवेश करता हूं, in a spirit of prayerful humility and total dedication, यानी मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि मैं इस ऑफिस में, मैं इस ऑफिस में, मैं इस पद को विनयशील पूर्वक, विनम्रता पूर्वक व पूर्ण समर्पण की भाव से क्या करता हूं, के भाव के साथ ग्रहण कर रहा हूं, यानी ग्रहण करता हूं। I have just taken the oath, I have just taken the oath, यानी मैंने अभी अभी भारतीय, I have just taken the oath of loyalty to the constitution of India, यानी मैंने अभी अभी भारतीय संविधान के प्रति निष्ठा की शपथ ली है, यानी मैंने Bharat, Bharat देश की जो संविधान है इसको, इसके प्रति निष्ठा भाव से शपथ ग्रहण किया है, शपथ लिया है। It is the, it is the, फिर आगे मैं दिखाता हूं आपको, चलिए, it is the constitution of a comparatively new state which its free citizens have. अब ये क्या कह रहा है, ये देखिए, ये कहते हैं यह संविधान constitution of the comparatively new states which its free citizens have for the first time in history given to themselves. कहते हैं ये संविधान, यह संविधान अपेक्षाकृत एक नए राज्य का है जो इस देश के, जो इस देश के स्वतंत्र नागरिकों ने इतिहास में पहली बार अपने ऊपर, पहली बार अपने ऊपर लागू किया है। कहते हैं constitution of a comparably new state which its free citizens have, जो इनके पास है, for the first time in history, इतिहास में पहली बार, गिवन टू देमसेल्व्स, जो इन सभी पर लागू नहीं किया जाता है, ये खुद पर लागू किए हैं। It is the young state of an ancient people. और यहाँ फिर कहते हैं कि यह उन प्राचीन लोगों का नया राज्य है। कैसा राज्य है? नया, यंग स्टेट, नया राज्य है, जवान है। हु।